हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो में यूटूब चैनल एक्काउंटिंग स्टैंडर्स दोस्तों आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं कि ड्यूटी सें टैक्स कैसे मैच करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नही अगरे करने के लिए सबसे पहले आपको जो है करेंट लियाबलीती जाना पड़ेगा इस तरह से रहेगा दोस्तों जिसमें आपको गया करना है डेट चेंज के वन फॉर्ट और 30 फॉर्ट मंत्री मंत्री करते हैं तो मैं एक मुएन का पर दुखा जेता हूं लिखे यह एक फॉर्मेट था मेरे पास मेरे इडिट कर दिया है एडिट करने के बाद जो भी वायलिव से वो मेरे डाल कि यह हिस्टिंगर जिस्ट आपको दिखाने के लिए जो भी ऑनलेन में रिटन फैलिंग का है उसके बारे मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा आने वाले वीडियो में आपको देखने को मिलेगा तो अभी फिलहाल जो है मैंने डाउनलोड करके डिट हरके आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों देखिए आपका ऑनलेन जीएस्टियार 3B फैल हो जाने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से पीडिया पाल डाउनलोड हो जाएगा एडिटन कॉप इसके बाद आपका कंपेनि का नेम भी यहां पर आ जाएगा दोस्तों इसके बाद दोस्तों इदर दीखिए आपको जो भी सेल्स है वह इधर आ जाएगा देखिए दोस्तों इदर जो है और अट्वर्ड सप्लाइज निल रेटेड और एग्जम्टेट से नहीं है तो मैं इसके बाद आपको जो भी इंपूट है वह आपको आपी मिल जाएगा उसके बाद और थोड़ा नीचे तड़ पीज मैने पर आपको जो भी आपने टैक्स पेड किया है उसकी डिटेल आपको यहां पी मिल जाएगी दोस्तों अभी मैं दिख्या दिखा देता हूं आपको इसके टैली करना है देखे सबस्पहले टोटल टैक्स इबल वाल्य यहां पर आपको दिहार आए बिख्ये तू लाक्तिश्च वोगन पाई हंदन पर इहले आप प्रॉफिट अन लॉस में जाके यह वाली अपने टैली कर लिजी देखे जाए प्रॉफिट अन लॉस में प्रॉफिट अन लॉस पर जाएए यहां पर भी डेट शेल के लिजी ओन फोर तो थीरट फोर अभी देखे दोस्तों हमारा टोटल चल कितना है तो लाक फिफ्टी सिक्स तौज़न 540 रूपी तो यहां पर कितना है तो देखें तो लाक फिफ्टी सिक्स तौज़न 540 अब एक एक करके आपको यह दिखना है दिखें सब्सक्राइब इंटीग्रेट टैक्स मतलब आई जीस्टी इसमें क्या लिखना है 12500 रूपी वेसा चाहिए दिखें आई जीस्टी पर जाएए अब देखें आपको 12500 आउट वोट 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 का लिखें यह दो सेल का अब का डिपरेंस देखें तो किसी एक टैश्टी में जाएए तोड़ा एक कुपया उपा निचे करती है उससे कोई फाराखने प्लेगा दोस्तों देखें अभी 12000 रोट मैर्च हो गया हमारा उसी तरह आपको थोड़ा नीच आना है इसे लिजिबल आई टीसी इनर आपको इंटीग्रेटेद टैक्स इधर भी दिखें पर्चेस का इंपूट है दोस्तों इसमें देखें 9,375 रूपेस आपका इंपूट है उभी देखें दोस्तों इसमें धून ये दोनों हमारे थ्रीभी से मैक्स होगा तो इसके बाद की लिए नेक्स्ट आइए उपर जाएए तो इदर वापस आईए, इसके दिखें, इदर इदर जाईए, इसके अंदर जाईए दोस्तों, अभी दिखें, इदर हमने क्या किया था, एक debit note डाला था, दिखें, 126 रुपिस का पर्चेस किया था, उसके बाद 126 का debit note डाला था, इसको प्रेस मेंस कर दिया था, तो जो भी तीन सेल था, उसका जो टोटल अउपूर्ट था, 285 रुपिस आया था, सेम इसलिए, 285 रुपिस इदर भी आगे थासको, इसलिए तरह उपर जाईए, 124 रुपिस इनपूर्ट का ITC हमारे पास अवेलेबल है, तो उतना ही इदर भी रहना चाहिए, देखें, नीच लोढूर्ट काईए, 124 रुपिस इसके लुपी जोड़ीवा लोड़ीज उतना ही, scholars सेम रहना चाहिए, 124 रुपिस हमारे उपंद शेया उतना ही, 128 रुपिस हमें, तो इसके बाद वहाँ आई रिपने पास, एदर दिखें, एक और आब आगे रुपिस का अमने पूचे भी नहीं को तो दिखें जाके दिखें चेस की कौलाम में आपको 50 रूपी में चाहँ के दिखा को नीचे और just zero तो मतलब आपका रिटान और न्रेट शोलक्रत का है जो भी डेटा अंड ना मत्याना कीनर तो इसकी क्या करना है आप एक एंट्री डाले कि आपको इसको निल करना है और कैसे करेंगा अभी में दिखाते श्क इन में आपको चिबसे पुले तुमसुस् Vik अपको सबसे फले जाहिए एक जीस्टी पेबल क्रेट कर लिए उसके बाद जो है वापस आग एकांटिंग वोचर्स पर आ जाहिए देखे अब यहां पर मन्क एंज पर आपको इस जर्नल एंट्री पास करने है दोस्तों देखे एक जर्नल एंट्री यहां पर जाहिए एंटर मारिये अब इदर जाहिए अब थोड़ा लाष्ट पेज में आए तो आपको इदर एक जाहिए देखे आए देखे टाक्स और से पेडिन कैश कर के यह जो कॉलम है दोस्तों इसके नीचे जो भी दिखा रहे है इतना एकस्स कैश अपने पेके है मतलब इतना टाक्स आए तो आपको इतना टाक तो आपके या था आपने त्रीहंड़ड़ड़ एं 3,100.25 रुपीज तो इधर दालिए है हाई जीएस्टी 3,100.25 रुपीज देखे 3,100.25 रुपीज देखे 3,100.25 नेक्स्ट क्या है चेंटर टैक्स एननी CGST यह तू होगा है इसको आपस बाइ कर दीजिए देखे CGST पिर सेस्ट है 50 रुपीज देखे का अपने फिर इसको बाइ कर दीजिए सेस 50 रुपीज कर दीजिए एंटर इधर अब तू करके GST पेडल कर दीजिए दोस्ते इधर नरेशन में अपलिक दीजिए वीइंग GST Payable for the month of April 2020 एंटर एंटर दीजिए एंटर दीजिए एंटर पाथ हो गया अभी आपको दके दिखाता हूं देखे उधर जाके देखे बालेंस शीट करेंट लाइबिलिटीस जूटी सेंट आक्स इधर देखे F214 34 दीजिए निल हो गया कुछ भी नहीं दिखा इधर आपक अभी आपको देखना है तो F12 प्रिस कीजिए ओपरिंग बलंस इस कीजिए ट्रांजक्शन की एस कर देजिए अभी दिखें किस तरह से मैंने निल किया इसको दोनों तरफ 13,480 13,480 दालके मैंने निल कर दिया अभी यह क्या हो गया दिखें 1.430 यहां पी जाके निल हो गय अब इसका पेबल एंट्री जो है इधर आके प्राविजन पर आपको दिखाए लेगा देखें जिए जिए पेबल पादी मन्त अपरिल 2020 इधर आके बढ़ गया अब इसको आपको पे करना है दोस्तों कब पेगाथ आपने अपरिल का जब रिटन करते हैं आप उसका पेमें में आपको बैंक से एंट्री जाके रहेगे 3497 अपने जीएस्ट के लिए पे करके रहेंगे तो आपको क्या करना है देखें एक प्रेस किजिए इधर आईए 155 इधर दालिये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इधर आपको जीएस्टी पेएबल सेलेट करना है 3497 एंटर एंट में पेक किया है तो चेक नंबर सब डाल सकते हैं अनलाइन पेक किया है तो अनलाइन कुछ भी नी चाहिए इधर आप चाहिए तो लिक सकते हैं बींग जी एस्टी पेड पर दी मांत ओफ एप्रेल 2020 एक यह भी खताम होगा आपको पेएबल भी निल हो जाए इसकर आपको ज पर अगर में यहां पर सेलेक्ट हो तो दीखिए जूटी सेंटैक्स मेल हो गया अभी प्राविजिंस पर जाएए अगर दीखिए आपको एक अगले वीडियो में एक अगले वीडियो में एक अगले नहीं टॉपी केसा सब तक के लिए आप स्टेफ रहिए घर में ही रहिए